NDA मतलब नेशनल डिफेंस एकेडमी। देखिए नेशनल डिफेंस एकेडमी बहुतों के लिए सपना है, जन्नत है, लाइफस्टाइल है, सब कुछ है। पर आप समझिए कि ये वो एकेडमी है जिससे निकला हुआ बच्चा आर्मी, नेवी, एयरफोर्स की टॉप मोस्ट रैंक तक गया है। अभी तक किसी और एकेडमी से नहीं गया है, सिर्फ और सिर्फ NDA का ही गया है। तो ये बहुत बड़ी बात होती है जब किसी बच्चे का NDA में सिलेक्शन हो जाए, और इसलिए ही NDA बहुत ज्यादा पॉपुलर है। और मैं आपको सब कुछ बताऊंगा जिससे आप NDA तक पहुंच सको। मैं शुरुआत अभी एज से कर रहा हूं, पर मैं Books भी बताऊंगा आपको, और उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपके मेन टॉपिक, इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं क्या जिसको आपको कभी नहीं छोड़ना चाहिए। तो पहले हम एज से शुरुआत करते हैं। तो देखिए एज में अगर आप ये देखेंगे तो ये नोटिफिकेशन का एग्जैक्ट कटआउट है, ठीक है ना। अब मैं इसको थोड़ा इजी वे में एक्सप्लेन करता हूं। यहां पर आप देख रहे होंगे सेकेंड जुलाई मैंने यहां पर लिख दिया है, यहां पर सेम फर्स्ट जुलाई मैंने यहां पर लिख दिया है। एक लाइन देखिए बॉर्न नॉट अर्लियर देन, तो मैंने इसको यहां पर लिख दिया है, और यहां पर लिखा है नॉट लेटर देन, इसको मैंने यहां पर लिख दिया है। तो जब मैंने ऐसे लिखा तो मैंने क्या नोटिस किया कि यहां पर लिखा हुआ है कि साढ़े सोलह साल से लेके साढ़े अट्ठारह साल तक बच्चा एग्जाम दे सकता है। सर ये आपने कैलकुलेट कैसे किया? मैं बताता हूं, ध्यान सुनना मेरी बात बहुत ध्यान से, नजर एकदम स्क्रीन पे। मैंने 2007 से लेके 2023 तक एज कैलकुलेट करी, ठीक है, तो मुझे मिली साढ़े सोलह साल, और मैंने इसमें एग्जैक्टली प्रिसाइज बोलूं जुलाई 2023 तक कैलकुलेट करी। ऐसे ही यहां पर भी मैंने जुलाई 2023 तक मैंने डे, मतलब एज कैलकुलेट करी तो ये साढ़े अट्ठारह साल मिली। मतलब जो बच्चा साढ़े सोलह साल का हो चुका है और साढ़े अट्ठारह साल का है वो एग्जाम में बैठ सकते हैं। अब इसमें एक और क्वालिफिकेशन होती है, मतलब वो बच्चा ट्वेल्थ क्लास में हो, ठीक है, और वो सितंबर वाला और अप्रैल वाला दे सकता है एग्जाम ट्वेल्थ क्लास में होकर। क्लियर है? इसके बाद जब तक उसकी एज अलाउ करती है तब तक वो दे सकता है। इसलिए आपने कई बार सुना होगा कई लोग ग्रेजुएशन में पहुंच जाते हैं और ग्रेजुएशन में उनका एक अटेम्प्ट बाकी होता है तो वो दे रहे होते हैं। इसका मतलब आई, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा ये जो कटआउट आपको दे रखा है एज का, उसका क्या सेंस है। साढ़े सोलह साल से लेके साढ़े अट्ठारह तक ट्वेल्थ क्लास में आपके पास दो अटेम्प्ट आ गए, सितंबर और अप्रैल के। क्लियर है? चलिए यहां तक बात समझ में आ गई। अब आप लोग ना बहुत ज्यादा इस बात से परेशान रहते होंगे, NDA आईआईटी, आपके घर के आसपास सब लोग मम्मी पापा सब लोग आईआईटी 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 कहते रहते होंगे। बच्चा NDA में नहीं हुआ, आईआईटी में बहुत सारे ऑप्शन है, आईआईटी में नहीं होता तो बहुत सारे आपको कॉलेजेस मिल जाते हैं, ठीक है। अब आपको समझना पड़ेगा आईआईटी और NDA में जमीन आसमान का फर्क है। मतलब आईआईटी का जो क्वेश्चन पेपर लेवल होता है वो पूरे मतलब बहुत ऊंचा है और NDA का बहुत नीचा है, बहुत लो है, ठीक है ना, बहुत फर्क है NDA और आईआईटी के अंदर। अब आपको समझना है कि आईआईटी की तैयारी आपको थोड़ी सी करनी होगी, थोड़ी सी करनी होगी। वो क्यों करनी होगी मैं आपको समझाता हूं। NDA की तरह एक और एंट्री होती है ट्वेल्थ क्लास के लिए, वो होती है टीईएस, टेक्निकल एंट्री स्कीम। इसकी हमको तैयारी करनी है। अब देखो समझो, NDA एक तो ये कारण है इस वजह से पॉपुलर है कि आज तक जितने भी chief of army staff, general, marshal या एडमिरल हुए हैं वो NDA से हुए हैं। बट उसको और पॉपुलर बनाने का कारण ना कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं। कोचिंग इंस्टीट्यूट के लिए ये मनी मेकिंग मशीन हो जाता है NDA. क्यों? क्योंकि अगर मान लो बच्चे तीस आ रहे हैं और एक बच्चे से दस हजार उसने फीस ली, तो कितने बच्चे हो गए, मतलब कितनी कितनी कमाई होगी उसकी, तीन लाख रुपए। तो एक ही झटके में, एक ही बैच में तीन लाख रुपए कमा लिए उसने। तो इसी चक्कर में NDA और पॉपुलर हो जाता है। हर साल कोचिंग इंस्टीट्यूट अपने बैनर बड़े बड़े लगाते हैं, ऐसी फोटो लगाते हैं और आपको बुलाने की कोशिश करते हैं। पर टीईएस एंट्री और NDA में कोई भी फर्क नहीं है, दोनों बराबर एंट्री है। आपको क्या करना होता है टीईएस एंट्री के लिए? सबसे पहले तो आपको यह काम करना होता है कि किसी भी हाल में सिक्सटी परसेंट तो मार्क्स लाने लाने हैं, बट आपको कोशिश करनी है कि एटी फाइव परसेंट से मार्क्स कम ना हो, क्योंकि ये लोग ना एक लिस्ट निकालते हैं, उस लिस्ट में जिस बच्चे के नंबर एटी फाइव परसेंट मिनिमम होते हैं उसी को सिलेक्ट करते हैं। मतलब क्वालिफिकेशन यस यही है कि सिक्सटी परसेंट होने चाहिए, पर अगर आपको डायरेक्टली SSB का कॉल चाहिए तो आपको सिंपल सिंपल एटी फाइव परसेंट लाने पड़ेंगे। मैं और सिंपल भाषा में समझाता हूं टीईएस में होता क्या है। टीईएस आर्मी के लिए भी होती है और टीईएस नेवी के लिए भी होती है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, ट्वेल्थ पास करने के बाद आपको सिंपल फॉर्म भरना पड़ता है। फॉर्म में आपको अपनी परसेंटेज लिखनी पड़ती है। परसेंटेज अगर पचासी परसेंट प्लस हो जाती है तो वो आपको डायरेक्ट SSB के लिए कॉल करते हैं, डायरेक्ट SSB कॉल करते हैं, ठीक है। अब पचासी परसेंट के साथ उन्हें एक चीज और चाहिए, क्या उन्हें चाहिए? जेईई मेंस के नंबर, ठीक है। इसमें जेईई मेंस के नंबर अगर मैं बोल रहा हूं तो झूठ बोल रहा हूं, समझो मेरी बात। यहां पर कहीं लिखा है नंबर? नहीं लिखा है। उन्हें कहा है सिर्फ कैंडिडेट अपीयर्ड होना चाहिए। अगर वो बच्चा अपीयर्ड है तो वो एलिजिबल है और मिनिमम पचासी परसेंट तो चाहिए ही चाहिए। ये बात आप समझिए, ठीक है ना। कट ऑफ जो आपकी निकाली जाती है कि कौन बच्चा SSB देने आएगा, वो ट्वेल्थ के परसेंटेज पे दी जाती है। और पचासी परसेंट किसमें चाहिए? वो चाहिए आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, और कोई सब्जेक्ट नहीं माना जाएगा। क्लियर है? आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आ गई है, ठीक है। अब यहां से हम आगे चलते हैं जरा। यहां पर ना एज का रिलैक्सेशन है। अगर आप NDA की एज देखेंगे तो साढ़े सोलह साल से साढ़े अट्ठारह है और यहां पर नाइनटीन एंड हाफ है। देखो जरा यहां पर ध्यान से, यहां पर देखिए कहां तक साढ़े अट्ठारह साल तक थी, पर वहीं आप देखेंगे कि टीईएस एंट्री के अंदर जो एज का रिलैक्सेशन है वो नाइनटीन एंड हाफ तक है। तो आपके पास ज्यादा SSB आ गई और वो भी बिना एग्जाम दिए। क्लियर है? तो यहां पर ध्यान देना, साल में दो बार टीईएस होता है, समझो मेरी बात, साल में दो बार टीईएस होता है, एक बार अराउंड मई के आसपास, एक दिसंबर के आसपास। तो आर्मी का आ गई दो दो SSB और नेवी नेवी का भी ऐसे ही होता है, मई के आसपास और एक आपका दिसंबर के आसपास, ठीक है। तो यहां पर आ गई टोटल चार SSB आ गई आपकी एक साल के अंदर। तो आपको याद रखना है कि आपको पढ़ाई ढंग से करनी है, स्पेशली क्लास ट्वेल्थ की, तभी ये हो पाएगा। क्लियर है? अब मैं आपको समझाता हूँ कि ट्वेल्थ की पढ़ाई कैसे होगी, क्या करना है, ठीक है। इसके बाद भी अगर आपको कोई भी डाउट रह जाए तो ये मेरा नंबर है, यहां पर आप जाना, यहां पर एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगा हुआ है थोड़ी सी हेल्प करने के लिए आपको। सबसे पहले आप लिखना हाई, हाई के बाद लिखना हेल्प, हेल्प के बाद लिखना मीट। तो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे मेरे से मिलने के, ठीक है। उनमें से आप कोई सा भी एक चूज कर लेना और हमारी फिर मुलाकात हो जाएगी। क्लियर है? ओके। अब यहां पर हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो क्या एक एवरेज बच्चा जो साठ, पचास, सत्तर परसेंट लेकर आता है, क्या उसका सिलेक्शन हो सकता है? हाँ, हो सकता है। पर आप समझो कि जो साठ परसेंट सत्तर परसेंट वाला बच्चा है उसकी आदतें क्या हैं। एक तो उसका पढ़ने में मन नहीं लगता, जब पढ़ने बैठता है उसे नींद आ जाती है और वो चाहता है NDA. हो सकता है इस बंदे में ऐसा हो सकता है, बट पहले मैं आपको ना एक सच बता रहा हूं आपके बारे में जो सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट वाले होते हैं, इस बात को आप समझिए। डार्क ट्रूथ है, ध्यान से सुनिएगा। जो दुनिया के सबसे अनहैप्पीएस्ट पीपल होते हैं ना, उनकी एक खास बात देखी गई है, वहां से निकाला है कंक्लूजन। जो दुनिया के अनहैप्पीएस्ट पीपल होते हैं उनको जिंदगी में नोटिस करा गया है कि वो उनमें ना एक सेम ट्रेट होता है। क्या वो एम्बिशियस तो बहुत होते हैं पर लेजी होते हैं बहुत। वो आउटकम जानते हैं कि बहुत बढ़िया है, बहुत प्यारा आउटकम है, मुझे वो चाहिए ही चाहिए, पर वो काम करने में हिचकिचाते हैं। उन्हें रिजल्ट चाहिए होता है पर उनको जो जर्नी होती है उस रिजल्ट को पाने के लिए उससे नफरत होती है। वो बहुत कुछ बेहतरीन करना चाहते हैं बट वो गिव अप कर देते हैं और यही कारण होता है। क्लियर है भैया? मैं आपको सब बताऊं, सच सच बताऊं, सच सच, ऐसा दुनिया में कोई बच्चा नहीं है जिसे पढ़ने से नफरत हो। जिसने आईआईटी क्वालिफाई करा होगा ना, आप उससे पूछना, उसको ना आईआईटी क्वालिफाई करने के बाद पढ़ने का मन नहीं करता कि मैं पढ़ना ही नहीं चाहता। बट जो लोग पढ़ना चाहते हैं ना, वो ये नहीं कि डिसिप्लिन और हार्डवर्क से पढ़ते हैं, नहीं, वो क्या करते हैं, पढ़ाई में पहले अपना इंटरेस्ट बनाते हैं। एक बार उनका इंटरेस्ट बन गया तो फिर पढ़ाई बड़ी आसान है। कोई भी देखना, कोई भी टॉपर, कोई भी टॉपर देखना, किसी का भी इंटरव्यू देखना, उससे पूछा जाएगा कि आप, आप लंबे आवर्स पढ़ने के लिए क्या करते थे। पहले मैं उस सब्जेक्ट में अपना इंटरेस्ट जगाया करता था। एक बार इंटरेस्ट जग गया उस सब्जेक्ट के अंदर, फिर बहुत आसान काम है। और यही मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, ठीक है। मैं आपको बाद में समझाऊंगा इंटरेस्ट कैसे जगाते हैं, पर उसके लिए ना आपको पूरी वीडियो तक रुकना पड़ेगा, ठीक है। अब चला यहां तक आपकी बात समझ में आ गई। अब आपको समझना है कि आपके मम्मी पापा क्या करते रहते हैं। वो कहते हैं बच्चे बोर्ड पे ध्यान दो, बोर्ड पे ध्यान दो, बोर्ड पे ध्यान दो, NDA को सेकंड प्रायोरिटी रखो। बड़े गलत तरीका है। आपको क्या करना है कि आपको बोर्ड और NDA को दोनों को ही फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है। आप कैसे देंगे, आप दोनों की तैयारी साथ कैसे करेंगे, यहां से हमारी कहानी शुरू हो रही है। सबसे पहले समझिए कि NDA का मार्क्स पैटर्न है क्या। देखिए, दो पेपर होते हैं, पेपर वन पेपर टू। मैथ्स में आते हैं तीन सौ मार्क्स टोटल और टू एंड हाफ आवर का होता है। सेम जीएटी 600 मार्क्स का इसमें होता है और टू एंड हाफ आवर्स का होता है। मैथ्स में एक क्वेश्चन 2.5 का है, जीएटी में एक क्वेश्चन चार नंबर का है। नेगेटिव मार्किंग आपके सामने है। क्लियर है? हाँ सर, बात समझ में आ रही है। अब यहां से बात समझिए कि एवरेज जो कट ऑफ होती है वो NDA की होती है three fifty two, sorry three thirty two three fifty ऐसे कुछ होती है एवरेज कट ऑफ। अगर आप देख पाएंगे 2016 से लेके 2021 तक की सारी कट ऑफ मैंने आपके सामने रख दी है, ठीक है। ये एवरेज कट ऑफ है। अब आपको समझना है कि कट ऑफ तो चलो मैंने मान लिया 350 तक होती है worst to worst, but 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 अगर आपको you know finally अपना नाम NDA की लिस्ट में देखना है कि हाँ मैं NDA ज्वाइन कर रहा हूं, तो आपको बीइंग अ बॉय 400 मार्क्स लेकर आने पड़ेंगे रिटर्न में, और बीइंग अ गर्ल आपको 500। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? देखिए एक चीज होती है मेरिट लिस्ट। मेरिट लिस्ट कैसे बनती है वो पहले बात समझिए, मेरिट लिस्ट होती क्या है। मेरिट लिस्ट वो फाइनल लिस्ट होती है जिसमें उन बच्चों का नाम होता है जो अकेडमी ज्वाइन कर रहे हैं। अब उनका नाम तय कैसे होता है कि कौन से बच्चे हैं? सबसे पहले NDA रिटर्न में जो भी नंबर आते हैं, NDA रिटर्न में जो भी नंबर आते हैं उनको रखा जाता है, ठीक है। फिर SSB के जो नंबर आते हैं उनको रखा जाता है, दोनों को प्लस करते हैं और फाइनली मेरिट लिस्ट में डाल देते हैं। तो ये देखा गया है कि जो बच्चे बॉयज, स्पेशली बॉयज 400 मार्क्स लेकर आते हैं NDA रिटर्न के अंदर 400, ठीक है ना, और गर्ल्स जो 500 लेकर आती हैं उनका नाम मेरिट में आता है। तो सर ऐसा नहीं हो सकता मैं SSB में ज्यादा स्कोर कर लूं और NDA में थोड़ा कम स्कोर कर लूं, मैं 350 के आसपास कर लूं। देखिए SSB में जो मार्क्स होते हैं ना वो लगभग सबके सेम होते हैं, ऑलमोस्ट सेम होते हैं, बट NDA में वेरी करते हैं। किसी के 350 होंगे, किसी के 400 होंगे, किसी के 420 होंगे, किसी के 450 होंगे, ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ठीक है। तो प्लीज मेक श्योर कि आप NDA रिटर्न में ज्यादा नंबर लाने की कोशिश करो, क्योंकि SSB में लगभग सबके मार्क्स सेम होते हैं। बहुत ही कोई रेयर बच्चा होता है जिसके 5 से 6 मार्क्स ऊपर होते हैं, बहुत रेयर। क्लियर है? अब गर्ल्स के और बॉयज में इतना फर्क क्यों है? देखिए अगर बॉयज के लिए मैंने अभी बोला 400 मार्क्स लेकर आए तो गर्ल्स के लिए आपको 500 मार्क्स लेकर आए। ऐसा क्यों? क्योंकि यहां पर जो गर्ल्स की अप्रोक्सीमेट सीट है वो 14 है। सर ये कहीं लिखा हुआ है? नहीं, लिखा हुआ नहीं है, बट जब फाइनल मेरिट लिस्ट आई तब हमने देखा कि अप्रोक्सीमेटली सीट सिर्फ और सिर्फ 14 ही है, और इसी चक्कर में यहां पर लड़कियों के मार्क्स भी ज्यादा चाहिए। पर घबराइए मत, 400 और 500 में जो 100 नंबर है ना ये आराम से तय हो जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी ट्रिक है। अब वो ट्रिक पूरी ढंग से समझाता हूं। पहली बात समझिए, NDA को निकालने के 3 पिलर होते हैं, वो है मैथ्स, साइंस और इंग्लिश। अगर आपका इनमें से तीनों में से कोई एक भी सब्जेक्ट आप नहीं कर रहे हो तो बहुत दिक्कत है। मैं वीक नहीं कह रहा हूं, वीक तो आपका हो सकता है। अब यार सब में महारत कैसे हो सकती है, लॉजिक लगाओ, ठीक है ना। मतलब बीइंग अ टीचर मैं खुद इंग्लिश पढ़ाता हूं, मैं खुद इंग्लिश पढ़ाता हूं, ठीक है, इंग्लिश और साइंस पढ़ाता हूं, बट भैया मेरे मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैंने खुद NDA भी निकाला है, ये छोड़ो, मैंने खुद NDA भी निकाला है, ठीक है, मेरी सारे सब्जेक्ट स्ट्रांग नहीं है तो मैं तुमसे क्या कहूं, ठीक है ना। तो अभी आपको ये समझो कि जिसको NDA निकालना है उसके तीन ये प्लेयर होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा स्ट्रांग होने चाहिए, बट इन तीनों पे काम होना चाहिए। अब मैं आपको समझाता हूं क्यों। देखिए आप जरा ये मार्क्स देखिए जरा, अगर आप देखेंगे यहां पर मार्क्स में मैथ्स के 300 मार्क्स हैं, साइंस के 220 और इंग्लिश के 220। वहीं अगर आप ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स देखेंगे तो वो 80 80 12 40 80 मार्क्स की हैं, तो वो बहुत कम है, बहुत ज्यादा कम, ठीक है। हमको अगर अपना सपना पूरा करना है, हमें अपना सपना पूरा करना है, जो हाईएस्ट वेटेज वाली चीज है उसको टाइम देना पड़ेगा। अब जरा ध्यान सोचो, साइंस में कितने हैं? 220, ध्यान से देखना, साइंस में 220। अब मान लो एक आर्ट्स का बच्चा है, आर्ट्स का, अगर मान लो 220 में से वो सिर्फ 80 नंबर लिया है, ठीक है, तो एक्चुअल में उसने ज्योग्राफी पॉलिटी का ऑलमोस्ट 100% मार्क्स स्कोर कर लिया, ठीक है। अब इसकी बल्ले बल्ले हो जाती है, ठीक है। 80 नंबर भी लिया है, बहुत है, आर्ट एंड कॉमर्स वाला, मैं भी समझाता हूं कैसे, ठीक है। अब हम पहले स्ट्रेटेजी की बात कर लेते हैं NDA की। अब हमने अभी तक मोटा मोटा समझा था, ये तीन पिलर आपको समझ में आ गए होंगे कि भैया तीन पिलर है, तीन स्तंभ है, इनको नहीं छोड़ना, ठीक है। इतना मोटा मोटा आपको समझ में आ गया। हम स्ट्रेटेजी की बात करेंगे, पर स्ट्रेटेजी में हम बात करेंगे आर्ट, कॉमर्स और साइंस तीनों की। शुरुआत हम करेंगे साइंस से। तो अभी हम बात करते हैं जीएटी के बारे में। देखिए जीएटी में आप देखो इंग्लिश में 200 मार्क्स का होता है, मैं चाहता हूं आप बस 120 मार्क्स ले जाओ। साइंस टोटल 220 मार्क्स की होती है तो आप 150 ले जाओ। और करंट अफेयर भी करो, जीएटी के अंदर करंट अफेयर भी करो, बहुत आसान होती है, मैं बताऊंगा अभी। तो उसमें आप 40 मार्क्स में से 30 मार्क्स ले आओ बस। अगर आप इतना लिया है, आपने बेड़ा पार कर दिया, मजा आ गया, ठीक है। तो अगर आप इसका टोटल करोगे ना तो आपको टोटल जो दिखेगा वो 300 मार्क्स दिखेंगे, और जो कि बहुत अच्छे नंबर है। वहीं जो गर्ल कैंडिडेट है, मैं उससे उम्मीद करता हूं कि जो ज्योग्राफी है, ठीक है ना, उसमें वो, अच्छा ये 60 नहीं है 80 है, 80 में से 50 मार्क्स लिया है ज्योग्राफी में, और पॉलिटी में 80 में से 50 लिया है, यहां पर 400 आ गए। इतना मैं चाहता हूं एक गर्ल कैंडिडेट से, ठीक है ना, ये करना ही करना है गर्ल को। अब मैं ये बात समझता हूं कि आपके लिए ये बहुत डिफिकल्ट होगा कि आप ना सारा कुछ करो, सारा कुछ करो। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं सारा कुछ करो? अगर आप ध्यान सोचो, ट्वेल्थ में सिर्फ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स होती है, इसका पूरा सिलेबस करने में ही जान निकल जाती है। वही गर्ल के लिए मैं जब ज्योग्राफी और पॉलिटी कह रहा हूं तो उसकी भी तो जान निकलेगी ना, ठीक है ना। तो मैं उसका उपाय बताऊंगा अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, ध्यान सुनो मेरी बात, ठीक है। आपको अभी पेन पेपर लेके बैठे रहना है, ध्यान सुनो मेरी बात। मैं क्या कह रहा हूं आपको, सबसे पहली बात हम बोर्ड से थोड़ा कंपेयर करते हैं कि बोर्ड से हम क्या एडवांटेज उठा सकते हैं। अगर आप साइंस स्टूडेंट हो, अगर आप साइंस स्टूडेंट हो तो आपके पास फॉरमोस्ट प्रायोरिटी ये हो जाती है कि आप जो भी आप फिजिक्स केमिस्ट्री में पढ़ रहे हो वो आप नाइन टेंथ की एनसीईआरटी से रिवाइज जरूर करोगे। कैसे रिवाइज करोगे? आप टेक्स्ट बुक, इंटेक्स और एग्जाम्पल क्वेश्चन एनसीईआरटी नाइन्थ के आप लगाओगे, बिल्कुल लगाओगे। क्यों लगाओगे? क्योंकि यहां से साइंस छपी छपाई आती है। दोबारा बोल रहा हूं मैं, साइंस एकदम छपी छपाई आती है। आपको एग्जैक्टली क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे, कॉपी पेस्ट। अरे ये भी कॉपी पेस्ट उठ के आया, ये भी कॉपी पेस्ट उठ के आया, ठीक है। अब बचा मैथ्स। मैथ्स हम बात करेंगे बोर्ड से हम कैसे फायदा उठाएंगे, पर पहले आप देखो बायोलॉजी। बायोलॉजी में मानता हूं आपके पास पीसीएम है, पर आप बायोलॉजी से भागो मत। अगर बायोलॉजी के टॉपिक देखो ना, सिर्फ यही है, एक दो तीन चार, बस, इससे बाहर आता ही नहीं है। मैं मजाक ही नहीं कर रहा हूं, तुम चेक कर लो। सेल आपको करना है, टिश्यू आपको करना है, डिजीज आपको करना है, विटामिन करना है, हेरिडिटरी एंड इवोल्यूशन करना है। यहां से दो क्वेश्चन आ गए, यहां से एक आ गया, इन तीनों में से कहीं से दो क्वेश्चन आएंगे। और सिस्टम एक चीज होती है, respiratory system, circulatory system, nervous system, excretory system, digestive system, इनमें से कहीं से तीन क्वेश्चन आएंगे, दैट्स इट। अगर आप इतना करके बायोलॉजी हो गई, और कहां से करनी है, कहां से करनी है, नाइन टेंथ की एनसीईआरटी से। सर आप एनसीईआरटी के अलावा कुछ और बोलो, पाथ फाइंडर बोलो सर, आप कोई और किताब बोलो, अच्छी अच्छी किताबें बोलो, अभी समझाऊंगा पाथ फाइंडर क्यों नहीं यूज करते हम लोग, ठीक है ना। अभी इतनी बात आपको समझ में आ गई है, अब आपको कुछ और बातें समझनी पड़ेंगी। जो आर्ट साइड का स्टूडेंट है, ध्यान सुनना, मैं आर्ट साइड वाले और कॉमर्स साइड वाले के लिए बोल रहा हूं, उनको इकोनॉमिक्स तो पहले करनी ही नहीं है। क्यों नहीं करनी है? क्योंकि इकोनॉमिक्स से आते हैं सिर्फ बारह मार्क्स, बारह मार्क्स का कोई सेंस नहीं बनता, क्लियर है। यहां पर आपको ज्योग्राफी में टोटल अस्सी मार्क्स की होती है, आपको सिर्फ पचास मार्क्स लाने हैं, पॉलिटी में भी पचास मार्क्स लाने हैं, करंट अफेयर में भी आप चालीस में से बीस ला सकते हो, बट मेरी तो उम्मीद ये होगी कि आप चालीस में से चालीस लाओ, आसान होता है, ठीक है। अभी समझाएंगे कैसे। हिस्ट्री में आप अस्सी में से पचास ले आओ, ठीक है। अब जब आप इस पचास पचास को कैलकुलेट करोगे, ध्यान से देखो, पचास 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 बीस, तो आप देखोगे आपका वन सेवेंटी बैठेगा, जहां तक मुझे पता है। हाँ सर वन सेवेंटी बैठ रहा है। मैं उसमें चाहता हूं साइंस में आप वर्स्ट से वर्स्ट स्टूडेंट बन के अस्सी नंबर ले आओ, तो आपका कितना बैठा, टू फिफ्टी। और मैं चाहता हूं इंग्लिश में आप एक सौ बीस नंबर ले आओ, तो ये आपका कितना बैठा, थ्री सेवेंटी। बस मैं इतना चाहता हूं, सिर्फ इतना लिया आओ। अगर आप इतना लिया है तो बल्ले बल्ले है। अब मैं आपको बताता हूं क्यों। देखिए, जो साइंस स्टूडेंट वाला है, जो साइंस का स्टूडेंट है, उसके पास तो इस चीज का एडवांटेज है ही, ठीक है। अगर वो मैथ्स में हंड्रेड मार्क्स और लिया है तो कट ऑफ उसकी क्लियर हो गई। यहां पर गर्ल्स सौ नंबर लिया है तो आप उसकी कट ऑफ क्लियर हो गई। कट ऑफ क्या मतलब मेरिट में ही नाम आ गया। वहीं जब आप थ्री सेवेंटी प्लस हंड्रेड लेकर आ रहे हो तो आप फोर सेवेंटी ला रहे हो, क्लियर है। इसमें आप इनफैक्ट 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 ये पूरा जो पूरा हिस्ट्री हटा भी सकते हो यहां से, इसको दस नंबर कर दो या बीस नंबर कर दो, तो भी आप आराम से मेरिट में आ जाओगे। समझ रहे हो? आपके लिए साइंस करनी जरूरी है। साइंस नहीं करोगे तो भैया बैंड बज जाएगी। एक सौ पचास नंबर मत लाओ, अस्सी नंबर ले आओ, अस्सी तो आ ही सकते हैं, ठीक है। देखो बच्चे, मैं आपको एक बात बताऊं, बिना साइंस करे तो बहुत रिस्की है, बहुत रिस्की है कि आपका सपना, आप आर्ट साइड के हो या कॉमर्स साइड के हो, ये पूरा होगा। क्लियर है? आप लोगों के लिए नियम है कि नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी तो करनी ही करनी है, बिल्कुल करनी है।
ठीक है, ये आपके लिए धर्म संकट की घड़ी नहीं है, ये आपका धर्म है कि अपने सपने को करने के लिए कि आपको जो जो करना पड़े आप वो करेंगे। समझो मेरी बात, ये मैं आपसे चाहता हूं, आप इतना करके मजे आ गए। फिर आप और चाहो ना, मैं आपके लिए और करता हूं। आप 80 नंबर भी मत लाओ, आप 60 नंबर ले आओ साइंस में, तो भी 350 बैठ गया, तो भी आपका सपना पूरा हो जाएगा। 350 में अगर मैंने मैथ्स के नंबर 100 जोड़ दिए, 450 मार्क्स हो गए बच्चे। बट साइंस करो, साइंस को छोड़ो मत। साइंस को छोड़ दिया तो मैं आपका सपना पूरा नहीं करा सकता हूं, इस बात को आप समझ लो। क्लियर है? अब बच्चे आप जान, जानना चाहते हो कि बुक्स कौन सा रीड करें। देखिए बुक्स आपको समझना पड़ेगा यूपीएससी कहां से पेपर बनाता है, तो यूपीएससी बनाता है एनसीईआरटी में। उसकी लाइब्रेरी में सिर्फ एक ही किताब है, वो है एनसीईआरटी। आप कहोगे सर एनसीईआरटी पढ़ने में बहुत बोरियत लगती है। देखो मैं खुद भी पढ़ाता हूं, मैं खुद भी पढ़ाता हूं, और मेरे यहां जब बच्चे आते हैं ना तो मुझे एक बात बताते हैं, सर मेरी साइंस कमजोर नहीं थी, मुझे पढ़ाने वाला ठीक नहीं था। ठीक है, तो अगर साइंस की दिक्कत लग रही है तो मेरे त्रिशूल बैच में मैं साइंस पढ़ाता हूं। साइंस क्या, ज्योग्राफी, पॉलिटी, आपकी क्या नाम है उसका, इंग्लिश, मैथ्स सब पढ़ाता हूं मैं। ठीक है, पर जिस जिसने आज तक साइंस पढ़ी है तो ये जो मैं 60 नंबर के लिए भी आपसे कह रहा हूं भाई बस 60 लिया तू, वो 100 के ऊपर लेकर आते हैं। ठीक है, मैं कहना इतना चाह रहा हूं बस कि आप कहीं से भी पढ़ो, बस ये समझो कि आपकी गलती नहीं थी वो कि आपको साइंस कभी अच्छी लगी थी, गलती ये थी कि आपके पास टीचर खराब था। ये टीचर की जिम्मेदारी होती है कि स्टूडेंट को समझ में आए कि वो पढ़ा क्या रहा है, वरना वो तो भैया चाइनीज बोल रहा है, अगर सामने वाले को समझ ही नहीं आ रही है तो, तो वो टीचर की गलती थी। तो मेक श्योर कि अगर ऐसा है कि आपको किसी भी सब्जेक्ट में, चाहे साइंस हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, करंट अफेयर हो, मैथ्स हो, कोई भी हो सब्जेक्ट ऐसा हो आपको नहीं आता समझ में, आप मेरे से पढ़ सकते हो। ठीक है, आप बात समझो, जब मेरे से कोई बच्चा पढ़ता है ना तो मेरी उससे रोज गूगल मीट पे बात होती है, रोज गूगल मीट पे बात होती है, रोज फोन पे बात होती है, वो बच्चा मुझे कभी भी व्हाट्सएप ड्रॉप कर लेता है। ठीक है, तो मेरे लिए बड़ा आसान रहता है उसके सपनों को पास पहुंचाना। देखो आप समझो, आप चाहे किताबें खरीद के पढ़ो, चाहे आप एनसीईआरटी बुक खरीद के पढ़ो, चाहे आप कहीं कोचिंग लेके पढ़ो, तो माँ बाप का सिर्फ फर्ज आपके सपनों के लिए पैसे जुड़ा, मतलब जुटाना और उसको खरीद के आपको देना हो सकता है। उसके बाद सिर्फ दो ही लोग आपके सपने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, एक आप खुद, ठीक है ना, यू योरसेल्फ, एक एक टीचर। टीचर का काम होता है किसी भी तरह स्टूडेंट का टूट ना जाए वो, मतलब कोई भी बच्चा टूट ना जाए। और दूसरी बात कि जो भी वो कंसेप्ट पढ़ रहा है उसको समझ में आए। अब समझने के बाद अगर वो उसे रिवाइज नहीं कर रहा है तो ये स्टूडेंट की गलती है, क्योंकि टीचर पकड़ के रिवाइज नहीं करा सकता, टीचर पकड़ के समझा सकता है। क्लियर है? मैं समझा सकता हूं अच्छे से कंसेप्ट। तो अगर ऐसा है आपको लग रहा है कि कंसेप्ट अच्छे से समझने हैं मेरे को लेमन भाषा में, तो प्लीज मेक श्योर आप ये कोर्स ज्वाइन करो। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, त्रिशूल NDA Batch. ठीक है, अब एक बात और सुनो मेरी बात बहुत ध्यान से।
मैं क्या कह रहा हूं कि जो ट्वेल्थ क्लास या इलेवेंथ क्लास में पढ़ने वाला बच्चा होता है उसकी जीवन में तीन ही चीजें होती हैं, खाना, ठीक है, फिर स्कूल जाना, फिर ट्यूशन जाना, फिर घर आना, फिर थोड़ा बहुत पढ़ना और सो जाना। माँ बाप उसकी जिंदगी से एब्सेंट हो जाते हैं, समझो मेरी बात। उसके लिए घर सिर्फ सोने की जगह और खाने की जगह बन के रह जाता है और कुछ नहीं बनता। ये गलती नहीं करनी। सबसे पहली बात, आप सारे ट्यूशन मत लगाओ। दुनिया भर के अगर ट्यूशन लगा लोगे तो आपको सेल्फ स्टडी का टाइम नहीं मिलेगा, इस बात को आप समझो। आप भागते रह जाओगे, यहां जाऊं वहां जाऊं, ये करूं वो करूं। खुद डिसाइड करो आप लॉजिक के साथ। कुछ चीजें अभी ऑनलाइन पे आपका समय बचा सकती हैं तो आप ऑनलाइन से करो, ठीक है। मेक श्योर कि अगर ऑनलाइन नहीं होता है तो ग्रुप स्टडी को आप तवज्जो दो, क्योंकि ग्रुप स्टडी का मतलब होता है सेल्फ स्टडी, अगर आपके सही दोस्त हैं तो, क्लियर है। वरना अगर आप खुद से पढ़ सकते हो तो इससे बढ़िया कोई बात नहीं है। और दूसरी बात एक, हमेशा आजकल आज की तारीख में मतलब हो सकता है ग्रुप अच्छा ग्रुप ना मिले आपको, ठीक है, ग्रुप ही नहीं मिल रहा, मेरा दोस्त ही नहीं है कोई ऐसा कोई, तो आपके घर के आसपास लाइब्रेरी जरूर होती है। अब जगह जगह प्राइवेट लाइब्रेरी खुल गई है, गांव में भी और शहर में भी। पांच किलोमीटर तक की रेंज में होती है, पांच सौ रुपये उसकी फी होती है, ठीक है, सिर्फ पांच सौ रुपये फी होती है, और आप वहां जाके आराम से पढ़ सकते हो। तो प्लीज मेक श्योर कोचिंग पे बहुत ज्यादा डिपेंडेंट मत रहो। कोचिंग आपका सिर्फ समय खा रही है, आपके सपने को पूरा नहीं कर रही है, ठीक है ना। प्लीज मेक श्योर। चलिए आगे चलते हैं जरा। तो ऑनलाइन पढ़ा, ऑनलाइन पढ़ो, ठीक है। इसमें फ्री वीडियोस भी हैं, फ्री वीडियोस देखो। फ्री वीडियोस देखने के बाद आप यूनिफॉर्म Coupon Code लगाना है उसे लगाओ और खुद से पढ़ो, ठीक है, रेदर देन किसी पे डिपेंड हो। चलो अब यहां तक बात समझ में आ गई। तो हमने जीएटी समझ लिया। हमें किसी भी तरह जीएटी के अंदर, जीएटी के अंदर कितने नंबर लेकर आना है? ऑन एवरेज हमें 350 नंबर चाहिए ही चाहिए, चाहे साइंस का बच्चा हो, चाहे कॉमर्स का बच्चा हो, चाहे आर्ट्स का बच्चा हो, कितने नंबर चाहिए? 350। इससे नीचे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। 350 नंबर तो चाहिए ही चाहिए, क्लियर है। और गर्ल है तो गर्ल है तो गर्ल के लिए हमें कितने चाहिए? गर्ल्स के लिए हमें चाहिए 400 नंबर। इतनी बात हमें समझ में आ गई है, क्लियर है। हाँ सर, ये बात हमें बिल्कुल क्लियर समझ में आ गई है, ठीक है। अब जब आपके 400 नंबर और 350 नंबर यहां पर आ गए, अब आपका काम ये बनता है कि इसमें जो मैं बार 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 इंग्लिश में बोल रहा हूं, 200 में से 120 मार्क्स लेकर आने हैं, वो लेकर आओ। 99.99% जो बच्चे होते हैं, ठीक है ना, वो इंग्लिश को ये मानते हैं यार इंग्लिश तो एक ऐसी चीज है जिसको बिल्ड करने में सालों लग जाते हैं, ईयर्स, और ये गलत है, ये झूठ है, बिल्कुल झूठ है। इंग्लिश का पेपर समझो आपका तीन हिस्सों में डिवाइडेड है, grammar, vocab, idiom phrases. Idioms के 10 क्वेश्चन आएंगे, वोकैब के 20 क्वेश्चन आएंगे और ग्रामर के 20 क्वेश्चन आएंगे। अब ग्रामर बच्चा थर्ड क्लास से थर्ड क्लास हो, हिंदी मीडियम का हो, 20 में से 8 क्वेश्चन तो करके आएगा, पर अगर वोकैब आते ही नहीं तो 0 करके आएगा।
गेटिंग माय पॉइंट? और अगर मुझे 120 नंबर लाने हैं तो मुझे कम से कम 50 क्वेश्चन में से, ये टोटल सम कितना है इसका 50, 50 में से कम से कम मुझे 30 तो लाने पड़ेंगे, 30 क्वेश्चन सही करने पड़ेंगे, और 30 इंटू फोर होता है 120। अब सोच के देखो, एक बच्चे का यहां पर 20 में से 10 कर लिए हमने सिंपल कैलकुलेशन किया, आठ के आठ, आठ को हटा के 10 कर लिया सिंपल कैलकुलेशन के लिए। तो अब इसमें टोटल 30 में से कितने क्वेश्चन करने चाहिए उसे, 20 और करने उसे, 20 और करने। अब ये 20 क्वेश्चन कहां से होते हैं समझो। ये 20 क्वेश्चन आते हैं SSC CGL, NDA, CDS, इन तीन जगह से आते हैं, इनके PYQ से आते हैं। अब आपको नहीं पता हो तो बता दूं, SSC CGL जब आप ग्रेजुएट हो जाओगे तब आपको एक एग्जाम देने का मौका मिलता है, ठीक है ना। ये पहला एग्जाम था जहां पर वोकैब और ईडियम फ्रेजेस आई हैं, जहां से मतलब जहां पर आनी शुरू हुई हैं, ठीक है, और अभी तक आ रही हैं। तो इसके पास सबसे बड़ा डाटाबेस है कि एग्जाम में वोकैब और ईडियम्स पूछी कैसे जा सकती हैं, क्लियर है। इसलिए हम SSC CGL करते हैं। इसके अलावा NDA और CDS भी करते हैं, क्लियर है। अगर आप कभी इस कोर्स में देखोगे ना, इस वाले कोर्स में, तो आपको एक चीज और देखेगी, मैं AFCAT एक एग्जाम होता है ग्रेजुएशन के बाद, उसके भी PYQ कराता हूं। रीजन क्या होता है, मैं अपने बच्चे को इस कॉन्फिडेंस में लाना चाहता हूं कि देख मैंने तुझे इतनी मेहनत करा दी है कि तू अब कोई सा भी एग्जाम दे, कोई सा भी एग्जाम दे, तेरा आराम से निकल जाएगा, ठीक है। चाहे तू NDA दे, तू CDS दे, AFCAT दे, PCS दे, जो एग्जाम देना दे, तेरा आराम से वोकैब ईडियम फ्रेजेस में दिक्कत नहीं आएगी कभी भी, क्लियर है, आराम से निकलेगा एग्जाम, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई? हाँ सर आ गई, क्लियर है। सर थोड़ा वेटेज बताओगे SSC CGL से कितना आता है? देखिए SSC CGL से देखिए अगर 20 क्वेश्चन है वोकैब के, ठीक है ना, तो आप ये पकड़ लो, अ, 10 से लेके 15 तो इसी से आ गए, और 2 से लेके 3 यहां से रिपीट हो जाते हैं पास्ट ईयर से, 2 से लेके 3 पास्ट ईयर से रिपीट हो जाते हैं, इतना है सीन, ठीक है। अब ये टोटल का जो स्कोर बैठता है ये 20 में से कई बार 19 आपको ऐसे ही छपे छपाए मिल जाएंगे, या वर्स टू वर्स 20 में से 18 आपको मिल जाएंगे, इससे कम कभी स्कोर नहीं आता। 20 आउट ऑफ 20 भी हो सकते हैं, पर ऑन एवरेज ज्यादातर मैंने अभी तक, क्योंकि मेरे कितने हो गए 100 से ज्यादा स्टूडेंट्स हो गए सेलेक्ट, तो मुझे बात समझ में आती है कि आराम से यहां पर ये रूल है, और आपको कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट वाला इस नियम को ना करने को नहीं आएगा कि भैया ये नियम नहीं चलता, ठीक है। इनफैक्ट जो बड़ी-बड़ी किताबें हैं, जैसे मैं आपको दिखाता हूं पैरामाउंट बाय नीतू सिंह, ये, ये भी इसी पैटर्न पे बनाई गई हैं, क्लियर है। बट बुक्स के साथ एक पंगा क्या हो रहा है, बुक्स के साथ वो ना अपडेट नहीं हो रही, ये वाली बुक्स अपडेट नहीं हो रही। अगर आप देखोगे ये वोकैब में अपडेट होनी बंद हो गई, पता नहीं क्यों, कुछ कोई बात होगी इनके लिए या कुछ हो गई बात, मुझे पता नहीं है, तो ये अपडेट होनी बंद हो गई है। तो इसलिए हमें ये अलग से खुद से करनी पड़ेंगी, क्योंकि हर साल पेपर होता है, ठीक है, हर साल पेपर होता है और एक बुक छापने में बड़ा लंबा प्रोसेस होता है। पहले बुक में चेंजेस करो, फिर प्रिंटिंग हाउस दो, फिर जो ऑलरेडी स्टॉक आया है उसको तो बेचना ही पड़ेगा, वरना पैसे खर्च हो जाएंगे, पैसे खर्च हो जाएंगे मतलब पैसे बर्बाद हो जाएंगे, ठीक है ना, नहीं बेचा तो। फिर वो बुक प्रिंटिंग होकर आती है, फिर मार्केट में आती है, तो उस पूरे प्रोसेस को करने में छह महीने तो लगते हैं। तो शायद ये भी एक कारण होगा, ठीक है ना, कि नहीं आ पा रही है बुक। तो मेरा हिसाब ये है कि आपको खुद से S C C G L, N D A, C D S कर लेना चाहिए। खुद से नहीं हो रहा है और आपको लगता है कि मुझे रटने से नफरत है, तो आपको एक मौका मुझे दे सकते हैं कि मेरा कमाल का स्कोर है, ठीक है ना। अब आगे देखिए जरा, यहां तक कि आपको बात समझ में आ गई होगी। अब यहां से हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। देखिए यहां पर अब आते हैं हमारा मैथ्स। मैथ्स में क्या सीन होता है, इलेवेंथ क्लास के टॉपिक्स होते हैं और कुछ ट्वेल्थ क्लास के टॉपिक्स होते हैं, ठीक है। ये ट्वेल्थ क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक्स हैं। तो जो इलेवेंथ क्लास से जो वेटेज है मैथ्स की वो है सिक्सटी परसेंट, कितनी, साठ परसेंट। और वहीं जो मैथ्स की टॉपिक, मैथ्स के टॉपिक की वेटेज है क्लास ट्वेल्थ की वो है फोर्टी परसेंट। सर समझाओ जरा ढंग से, जरा देखो, ये पूरा का पूरा वेटेज है, ठीक है ना। अगर आप यहां पर देखोगे, चेक करोगे पूरा, तो आपको इलेवेंथ का ज्यादा वेटेज दिखेगा, ट्वेल्थ के टॉपिक्स का कम दिखेगा, ठीक है। बट इसमें भी ट्वेल्थ में एक टॉपिक है कैलकुलस, उसमें सबसे ज्यादा वेटेज आ रहा है और इसी चक्कर में बच्चे मायाजाल में फंस जाते हैं। देखिए यहां पर क्योंकि कैलकुलस का सबसे ज्यादा वेटेज है तो बच्चे कहते हैं कैलकुलस तो मैं महारत करके जाऊंगा, पर कैलकुलस एक ऐसा सब्जेक्ट है, मैंने NDA निकाल रखा है खुद ने, मैं खुद आज भी कैलकुलस के सारे क्वेश्चन नहीं कर पाता और मैं तुमसे उम्मीद कर लूं तुम कर लोगे, ये गलत तरीका है। हमारे पास स्ट्रेटेजी इस तरह से होनी चाहिए कि हमें स्टैटिस्टिक्स करनी करनी है, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री करनी करनी है, उसके साथ इनवर्स ट्रिगो भी करनी है क्योंकि उससे एक क्वेश्चन आता है, और इसके साथ एक और टॉपिक करना है हाइट एंड डिस्टेंस, जिससे एक क्वेश्चन आता है, मुफ्त के क्वेश्चन होते हैं, और बाकी ट्रिगो करनी करनी है। ज्योमेट्री मुझे करनी है, ठीक है, कैलकुलस करनी है, बट उसमें कैलकुलस में application of derivative, limit, differentiation, differentiability, ये और इंटीग्रेशन सिर्फ इतना करना है कि मैं एनसीईआरटी लेवल तक कर लूं, क्योंकि जब मैं कह रहा हूं इंटीग्रेशन एग्जाम में आ रहा है तो इंटीग्रेशन के टोटल पांच से लेके आठ क्वेश्चन आते हैं। कितने? पांच से लेके आठ क्वेश्चन। अब इसमें से दो से लेके तीन ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो फॉर्मूला बेस्ड होते हैं, जो अगर आपने एनसीईआरटी भी कर रखी है मिसलेनियस से, एनसीईआरटी की मिसलेनियस पार्ट होते हैं ना, वो कर रखी है तो आप कर लोगे। बाकी जो क्वेश्चन बचे होते हैं चार या पांच जो भी बचे होते हैं, वो क्वेश्चन होते हैं बहुत दिमाग लगाने, अब वो नहीं कर सकते। बाकी जो ये सारा पार्ट है application of derivative, limits, differentiation, differentiability, ये आपका बहुत ज्यादा आसान है और इससे आप फॉर श्योर श्योर क्वेश्चन लगा सकते हो। तो ये मेरा तरीका होता। अब चलो इस तरीके में थोड़ा और डिफाइन करते हैं, जरा मेरी बात ध्यान सुनेंगे।
देखिए, इसमें आप एक बात याद रखेंगे, जब आप मैथ्स की तैयारी करेंगे तो आप डिफरेंट डिटरमिनेंट मैटर्स तो करेंगे ही करेंगे। वेक्टर अलजेब्रा आप छोड़ना चाहें छोड़ सकते हो, क्योंकि थोड़ा सा आपको ना अटपटा सा लगता होगा, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स करनी करनी है, अलजेब्रा करनी करनी है, ट्रिग्नोमेट्री करनी करनी है, कैलकुलस में आपको बता चुका हूं क्या करना है, क्लियर है। ज्योमेट्री में जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है उसको आप छोड़ सकते हो, बाकी आप कर लो, क्लियर है। छोड़ इन द सेंस कि मतलब एक बार देख लो, ठीक है ना, एनसीईआरटी लेवल तक तो कर ही लो, बोर्ड के लिए तो कर ही लो, उसके अलावा बस छोड़ दो आप, क्लियर है। तो आपका ये दायित्व होना चाहिए, अगर ये दायित्व नहीं है तो बहुत बड़ी गड़बड़ है, ठीक है। अब आप में से कईयों का एक सवाल होगा कि इलेवेंथ का मैं काफी कुछ भूल चुका हूं, ठीक है, जो अभी ट्वेल्थ में आने के बाद ये वीडियो देख रहे होंगे, तो बच्चे उसके लिए मुझे आपसे वन टू वन बात करनी पड़ेगी कि आपकी हालत है कैसी, ठीक है ना। हर बच्चे की हालत अलग अलग होती है, ठीक है। तो अभी मेरा यह अनुमान है कि आपको इस तरह से करनी चाहिए। अब देखो, मैंने आपको गाइडेंस दे दी, Books के बारे में मैंने आपको बताया, ऑनलाइन कोर्स भी मैंने आपको बता दिया, रिवीजन के बारे में नहीं बताया मैंने, रिवीजन कैसे करना है। देखिए, रिवीजन करने के लिए आपको समझना चाहिए कि आपके पास मैथ्स की चार पांच किताबें नहीं होनी चाहिए। मतलब मेरे पास एनसीईआरटी भी है, मेरे पास आर एस अग्रवाल भी है, मेरे पास आर डी शर्मा भी है, मेरे पास आर एस अग्रवाल NDA भी है, मेरे पास दिशा पब्लिकेशन की पीवाईक्यू भी है, मेरे पास, अच्छा पॉसिबल देखो one two three four five, पांच किताबें हो जाएंगी, कोई तरीका है। मेरे पास मिशन NDA वाली किताब भी है एक, ये भी ले लो। अब बताओ छह हो सकती हैं? नहीं हो सकती। तो आपका एक फॉर्मेट होना चाहिए रिवाइज करने का। सबसे पहले आप समझो फॉर्मेट क्या है। सबसे पहले तो आपकी किताब एनसीईआरटी है ही है ही, वो आप करो। एनसीईआरटी करने के बाद आपका नियम या दायित्व ये बनता है, आर एस अग्रवाल या आरडी दोनों में से कोई एक उठानी है बस। मैं आर एस अग्रवाल उठाता था क्योंकि मुझे सिर्फ कंसेप्ट क्लियर करने हैं, ठीक है। आरडी बहुत लेंथी हो जाती है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन है, तो मैं आर एस अग्रवाल करता था। आर एस अग्रवाल करने के बाद मैं क्या करता था, मैं लगाता PYQ, that's it, clear है। रिवीजन में कैसे करता था, एनसीईआरटी के मैंने एग्जाम्पल कर लिए रिवीजन के लिए और मिसलेनियस क्वेश्चन कर लिए और उसके बाद डायरेक्टली पीवाईक्यू पे आ गया, तो मेरे कंसेप्ट रिवाइज हो जाते थे। मैं इस तरह से रिवाइज करता था और आपको भी यही दायित्व रखना चाहिए, इससे ज्यादा कुछ और नहीं करना चाहिए। Please make sure of it, वरना आप फंस जाओगे साइकिल में, और एक बार आप फंस गए साइकिल में फिर तो भैया आपको भगवान भी नहीं बचा सकता। ज्यादातर बच्चों के साथ मैथ्स के साथ प्रॉब्लम क्या होती है कि वो लोग क्या करते हैं, मैथ्स को कैसे करते हैं भैया, एक क्वेश्चन जो टीचर ने पढ़ाया, फॉर एग्जांपल आप अनुज सेठ सर से पढ़ रहे थे या अर्पित चौधरी सर से पढ़ रहे थे या कहीं और से भी पढ़ रहे हो, सर ने क्वेश्चन कराया, क्वेश्चन कराने के बाद आपने क्या किया, उसको तो कर लिया और उसके बाद देख लिया सरसरी निगाह से कि हाँ ये क्वेश्चन हो जाएगा, ये क्वेश्चन हो जाएगा, ये क्वेश्चन हो जाएगा। और जब आप पेपर में रियल में करते हो तो आपको समझ में आता है मुझसे तो हो ही नहीं रहा ये, मुझे समझ ही नहीं आ रहा ये करना कैसे, या याद नहीं आ रहा, ऐसी हरकतें होती है। हमेशा याद रखिए आपकी पूरी NDA की तैयारी में सबसे ज्यादा समय जो आपका जाना चाहिए वो मैथ्स को जाना चाहिए।
क्योंकि मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो टाइम लेगा। कितना लेगा, मतलब तीन से लेके पांच घंटे तो खा जाएगा आराम से, कोई झूठ नहीं बोलूंगा मैं। बाकी बचा समय एक से दो घंटा इंग्लिश, ठीक है, और जो बाकी बचा आपका जीएटी है, क्योंकि जीएटी में पीसीएम तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री तो आप ऑलरेडी कर ही रहे हो, ठीक है। बाकी जो आपकी अगर जरूरत पड़ रही है ज्योग्राफी और पॉलिटी की, वो आपको करनी चाहिए ऑन नेसेसिटी वन आवर, बस आपका इतना करने पे भी आपका काम हो जाएगा। I hope मेरी बात इतनी समझ में आ गई हो, ठीक है। चलो इतनी बात समझ में आ गई। अब मेरी बात ध्यान सुनो। कई लोग मुझसे पूछते हैं सर पाथफाइंडर करनी है नहीं करनी, आप बताओ पाथफाइंडर के बारे में आपका व्यू क्या है। देखिए पाथफाइंडर बहुत ही शॉर्ट एक ना कंपाइल करके ना एक मोटी सी बुक बना दी है कि इस किताब को कर लो और हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है। अब एग्जाम का जो अगर आप कट ऑफ लेवल देखेंगे, यहाँ पर मैं शुरुआत से लेके चल रहा हूँ, ये देख लीजिए कट ऑफ, कट ऑफ बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है। दिखाता हूँ भैया कट ऑफ कहाँ गई, अब कट ऑफ भग जाती है यहाँ से। हाँ ये रही कट ऑफ, कट ऑफ बढ़ती चली जा रही है। और अब कट ऑफ में हाईएस्ट मार्क्स 355 भी आए हैं कि भैया इतने हैं, तो 360 दूर नहीं है। पाथ फाइंडर को काफी सालों से बदला नहीं गया है किताब को, उसे अपडेट नहीं करा गया है। क्यों नहीं करा गया है भगवान जाने, बट करा नहीं गया है, ठीक है ना। और इसी चक्कर में मैं इसे एक आउटडेटेड किताब मानता हूँ। क्लियर है? हो सकता है आपके सीनियर ने किसी ने बताया हो, बट अब नहीं है काम की, ठीक है। ऑनेस्टली स्पीकिंग मेरा फर्स्ट रियलाइजेशन यही है, क्योंकि यूपीएससी की लाइब्रेरी में एक ही किताब मिलती है एनसीईआरटी, और एनसीईआरटी ही करनी चाहिए। क्लियर है? ये आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए, वरना आपके सपनों को तोड़ने में वो समय नहीं लगाएगा ये, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। तो I think मैंने आपका सब कुछ कवर कर लिया है, जो भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो आपको करना है वो सब मैंने कर लिया है। मैं दोबारा कहता हूँ, अगर आपको लग रहा है कि आपको मेरी जरूरत है तो प्लीज मेक श्योर आप आए, क्योंकि इसमें बच्चे बहुत जल्दी फुल हो जाते हैं। ऑलरेडी एक बैच फुल हो गया है, दूसरा हमने अभी ओपन किया है जस्ट, ठीक है। तो अगर आपको लगे तो आप आओ, फिर हम रोज बात करा करेंगे। मेरा नंबर आपको पर्सनल, ये तो अभी आपको ऑफिस का मिल रहा है, फिर मेरा पर्सनल नंबर मिला करेगा, हम रोज बात करेंगे। कभी भी कोई दिक्कत आए, याद रखना मेरे नंबर को आपको वार्ष्णेय भैया के नाम से सेव कर लेना है, और कोई भी बात हो बच्चे बात करनी है। इस वाले नंबर को भी वार्ष्णेय भैया के नाम से सेव कर लो, ठीक है ना। कोई भी बात हो बात कर लेना। और कभी ऐसा लगे नहीं मेरे को सर से बात करनी है, मेरे से बात करनी है, तो वहां पर सिंपल टाइप करना मीट, और मैं आपको मिल जाऊंगा। वन टू वन बैठ के बातें करेंगे और आपका आराम से एग्जाम निकल जाएगा। बट याद रखें, मुझे आपसे एक चीज चाहिए। क्या चीज चाहिए दिखा देता हूं मैं आपको, बाद में मत कहना मेरे को। मेरे को आपसे कंसिस्टेंसी चाहिए। गाइडेंस मैं दे चुका हूं, कंसिस्टेंसी करना आपका काम है। अगर ये कंसिस्टेंसी आ गई तो ये बहुत आसान काम है, क्योंकि कंसिस्टेंसी ही नहीं बन पाती इस एग्जाम को निकालने में, वरना इस एग्जाम में कुछ भी नहीं है। आप नोटिस करा आपने कुछ नहीं करा, मैं दिखा देता हूं आपको, ध्यान सुनो मेरी बात। मैं आपसे हमेशा 50% के आसपास ही नंबर मांग रहा हूं, मैं आपसे हमेशा 50% के आसपास ही नंबर मांग रहा हूं। देखो इतना ही नंबर मांग रहा हूँ मैं आपसे कि आप फिफ्टी परसेंट नंबर ला के दे दो मेरे को और मैं आपका सपना पूरा कर दूँ, ठीक है। अच्छा, एक बात और मैं बताना भूल गया हूँ कि अगर मान लो आपको इसकी पूरी की पीडीएफ चाहिए हो तो आप इस नंबर पे जाना, हाई टाइप करना, NDA टाइप करना, NDA टाइप करने के बाद आप लिखना क्लास ट्वेल्व, यहाँ पर बारह लिखना और आपको एक लिंक आ जाएगा, आप इसे ज्वाइन कर लेना, ठीक है ना। वहां पर हम आपको इसकी पीडीएफ भी दे देंगे, क्लियर है, व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर। और ये एक्चुअली हो सकता है कि आप एक साल बाद वीडियो देख रहे हो तो डोंट वरी बाबा कि आप हमें एक बार पिंग कर देना कि आपको लेट हो, लेट ज्वाइन हुए हो और हम आपको इसकी पीडीएफ आपको दे देंगे, there is no issue on that, ठीक है। चलिए मैं लेता हूं आपसे विदा, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय। और हाँ, एक बात तो सुनो मेरी बात, बाय बाय कर रहा हूं मैं भैया, सिलेक्शन हो जाए तो भैया मुझे बताना मत भूलना, मेरा नंबर ये रहा, ठीक है। मिठाई खिलाना मत भूलना, काम चोरी नहीं भाई, ठीक है। और दूसरी बात, थैंक यू सो मच, तुम्हारे सपने के लिए खड़ा हूं मैं, ठीक है। चलो बाय, टेक।
मैं उनको रोज सोचता हूँ, मैं उनको रोज सोचता हूँ, वो है, वो है अंतिम पगों के निशान।